Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए फार्मा सेक्टर का ये जबरदस्त स्टॉक कभी भी भाग सकता है, इसीलिए रेडी रहिए, मौका आपके पास आ रहा है खुद चल के। चलिए बात करते हैं स्टॉक के बारे में, कब भाग सकता है, क्या वो रेंज है इंपॉर्टेंट, उसके बारे में जानते हैं, थोड़ा फंडामेंटल देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हो, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और साथ में technical analysis अगर आपको सीखनी है तो आप membership ज्वाइन कीजिए ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और DEMAT account के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपके लिए लिंक दिया, उन पर क्लिक करके DEMAT account ओपन कर सकते हैं। स्टॉक की तरफ चलते हैं, ग्लैक्सो फार्मा। जरा नाम देखिए, ग्लैक्सो फार्मा। और आपको पता है कि आजकल के टाइम पे फार्मा इंडस्ट्री ज्यादा लॉन्ग कहूंगा मैं, लेकिन आने वाले एक दो साल में दबा के रिटर्न दे सकते हैं, ऐसा लग रहा है, क्योंकि डिमांड है। जिस तरीके से आपको पता है बीमारी फैल रही है तो डिमांड है, डिमांड के चक्कर में फार्मा अभी के टाइम पे काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। तो SHARE MARKET में भी फार्मा सेक्टर ऐसा खूब लग रहा है और जो रिस्की सेक्टर्स हैं वहां से पैसा उठ के सारा फार्मा सेक्टर में लग रहा है। ये नहीं कि फार्मा ने अभी से बहुत अच्छा परफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया है, ऐसा नहीं है। फार्मा अभी धीरे धीरे जो है रैप अप कर रहा है। और ये मान के चलिए, रैप अप करने के साथ साथ मैं ये कहूंगा कि जिस तरीके से पिछले चार साल फार्मा सेक्टर के गुजरे, अब एकदम रिवर्स चीजें यहाँ पे हो गई हैं। अब सारा पैसा फार्मा सेक्टर की तरफ मूव हो रहा है, जो कि अच्छी बात है। और पिछले एक दो महीने में उसका रिजल्ट आप देख चुके होंगे कि किस तरीके से सेक्टर में एकदम पैसा पंप हुआ, मार्केट गिरी लेकिन फार्मा एकदम चढ़ा। अब देखिए 23,000 करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन के बारे में देखिए, ये, ये ग्लैक्सो फार्मा के बारे में हम जिसकी बात कर रहे हैं, इसको जरा ध्यान से देखिए। मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको अच्छी लग रही होगी, करंट प्राइस अच्छा लग रहा होगा, लेकिन पिछले चार सालों में जिस तरीके से फार्मा डाउन था उसके बावजूद भी इसने तीन परसेंट का सेल्स ग्रोथ मेंटेन कर रखा है पिछले तीन साल का एवरेज, और प्रॉफिट ग्रोथ चार परसेंट से ऊपर का। अब आप कहोगे क्या बात कर रहे हो चार परसेंट का। अब बड़े बड़े फार्मा प्लेयर को उठा के देख लीजिए, नेगेटिव में प्रॉफिट ग्रोथ है, नेगेटिव में सेल्स ग्रोथ है, और उसके बावजूद इस शेयर की सबसे अच्छी बात मुझे जो लगी, इसका डेट लगा ना के बराबर का डेट, डेट फ्री शेयर कह सकते हो आप। इतना बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ चालीस करोड़ का डेट कुछ नहीं होता, ना के बराबर का। उसके साथ साथ जो मुझे अच्छी चीज यहाँ पे लगी, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड इसकी थर्टी वन परसेंट है, इक्विटी पे रिटर्न देखिए बीस परसेंट है, और अगर बात करूं प्रमोटर होल्डिंग सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास है। लेकिन अभी जो परफॉर्मेंस होगी वो अब स्टार्ट होगी एक्चुअल। अब ये शेयर आपके लिए क्यों लाए गए हैं वो भी बात करेंगे अभी, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे मुझे दिख रही थी, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे तेरह सौ पचासी का लेवल है, थर्टीन एटी फाइव का। आज का कारोबार देखें तो चालीस परसेंट की डिलीवरी हुई है। जरा देखिए चालीस परसेंट की डिलीवरी, बहुत ही बढ़िया बात भाई। अब एक नजर में आपको इस शेयर के टेक्निकल से दिखाने से पहले एक नज़र मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे कि किस तरीके से इस शेयर में शेयर होल्डिंग पैटर्न चल रहा है, किसकी ज़्यादा होल्डिंग है। इन नंबर्स को आप ध्यान से देखिए, किसकी ज़्यादा होल्डिंग है, इन नंबर्स को आप देखोगे। देखिए म्यूचुअल फंड की बात करते हैं तो 29 म्यूचुअल फंड हाउसेस ने इन्वेस्ट किया हुआ और कितने शेयर्स है वो देख लीजिए। 29 म्यूचुअल फंड हाउसेस ने इन्वेस्ट किया हुआ है, ऑलमोस्ट 78 लाख शेयर्स हैं, अठहत्तर लाख शेयर्स म्यूचुअल फंड हाउसेस के हैं। टोटल परसेंटेज वाइज देखोगे तो 4.61 परसेंटेज बन जाता है ये, 4.61 परसेंटेज। अब आपको हो गया ये तो बहुत ही अच्छी परसेंटेज है। यही नहीं, मैं आगे आपको और नंबर दिखाऊंगा। आदित्य बिरला सन लाइफ के पास सत्तावन लाख शेयर्स हैं अकेले, देखिए। उसके अलावा फॉरेन PORTFOLIO इन्वेस्टर की बात आती है तो 40 ऐसे फॉरेन PORTFOLIO इन्वेस्टर हैं जिन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है, बट ओवरऑल परसेंटेज कम है। अब जब बात आती है इंश्योरेंस कंपनीज की तो जीआईसी यानी कि जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, उसकी 19 लाख शेयर्स हैं उसके। एलआईसी के शेयर्स अगर आप देखो तो 93 लाख शेयर्स एलआईसी के हैं। अब आपको कह रहे तो बहुत ही जबरदस्त है, 93 लाख शेयर्स एलआईसी के हैं, बहुत ही बढ़िया बात। अब यही नहीं, आप देखिए यहाँ पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के 1 करोड़ शेयर्स हैं, 6.76% की होल्डिंग। उसके अलावा रिटेल इन्वेस्टर्स पे आते हैं तो क्या रिटेल इन्वेस्टर ने भी यहाँ पे इन्वेस्ट किया हुआ है? जरा देखिए, 1 लाख रिटेल इन्वेस्टर्स से ज्यादा यहाँ पे इन्वेस्ट किए हुए हैं। बहुत ही अच्छी बात लगी मुझे, पॉजिटिव बात लगी। और नंबर ऑफ शेयर्स तो देखिए, एक करोड़ बयासी lakh, one crore eighty two lakh share जो है रिटेल इन्वेस्टर के हैं, 10% की होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर की है। लेकिन शेयर अब जाग रहा है। अगर बात करते हैं 2 लाख से ज्यादा इन्वेस्टमेंट वाले तो 10 लोग ऐसे हैं जिनके ऑलमोस्ट 3 लाख के आसपास शेयर्स इनके भी यहाँ पे हैं। अब चलते हैं टेक्निकल पे, समझने की कोशिश करते हैं टेक्निकली शेयर को। ये तो आपने पूरी की पूरी देखी इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न किस तरीके से, तो आपने ओवरऑल चीजें देखी। 75% तो प्रमोटर की होल्डिंग थी, बाकी म्यूचुअल फंड हाउसेज की थोड़ा बहुत है, आदित्य बिरला सन लाइफ की है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और बैंक्स की है। उसके अलावा एल आई सी, जी आई सी की होल्डिंग देखिए, म्यूचुअल फंड की दबा के इन्वेस्टमेंट यहाँ पे, म्यूचुअल फंड रिटेल इन्वेस्टर की 10, रिटेल इन्वेस्टर की इन्वेस्टमेंट अगर आप देखोगे तो एल आई सी के बराबर है। देखिए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक से भी ज्यादा। अब आपको यार रिटेल इन्वेस्टर इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट किए हुए है, डेफिनेटली भाई रिटेल इन्वेस्टर जब कोई भी शेयर गिरता है, गिरा हुआ रहता है, तो वहां पे रिटेल इन्वेस्टर आपको सबसे आगे दिखेगा। क्यों? क्योंकि वो गिर रहा होता है, इसीलिए रिटेल इन्वेस्टर को लगता है भाई अब तो सस्ते में मिल रहा है, खरीद लो। ये अक्सर मैंने देखा है। अभी मैंने टाटा मोटर्स का वीडियो आपको थोड़ा टाइम पहले बना के बताया था, तो उसमें भी आपने देखा होगा कि किस तरीके से रिटेल इन्वेस्टर 600 के लेवल से जब गिरा था तो सबने खरीदा, किसी ने 200 पे खरीदा, किसी ने 300 पे खरीदा, किसी ने 400 पे खरीदा। पूछ लीजिए अपने आगे पीछे, क्योंकि भाई इतने लाख शेयर्स देखिए, 13 लाख लोगों ने शेयर खरीदा हुआ है, तो सोचिए कितने लोगों ने खरीदा है। और ऊपर से जब गिरता है तो लोग एवरेजिंग और कर लेते हैं कि भाई गिर रहा है और खरीद लो और खरीद लो, और जब पैसा ब्लॉक होता है तो निकाल नहीं पाते उसको। तो ये बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है जिसमें रिटेल इन्वेस्टर अपने आप को ठगा हुआ महसूस करता है, फंसा हुआ महसूस करता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि कभी भी किसी स्टॉक को खरीदना हो तो अप ट्रेंड में खरीदना चाहिए। अब स्टॉक को मैं देख पा रहा हूं यहाँ पे 2000 के लेवल से ये गिरा था, ऑलमोस्ट 980 का लेवल इसका बॉटम है।
980 के लेवल पे दो बार इस बार भी इसी रेंज में आया ये 1980 की रेंज में, जिस तरीके से 2018 के स्टार्टिंग में आया था ये देखिए, और इस बार फिर भी उसी रेंज में आया है। तो काफी इंपॉर्टेंट आप कहोगे यार ये तो आपने क्या पोजीशन बना दी यहाँ पे देखिए, थाउजेंड का लेवल बहुत ही खतरनाक सपोर्ट पोजीशन है इसकी, सपोर्ट लेवल है। लेकिन उसके अलावा अगर आप इस शेयर को देखो तो ये उछलता है। इससे पहले भी गया था 1800 के लेवल पे, दोबारा इस बाउंड्री से 1800 के लेवल पे गया था, इसी रेंज में मैं कहूंगा, लेकिन वापस यहां से प्राइस रिजेक्ट हो गया। अभी भी यहाँ पे कोशिश जरूर होगी 1800 के लेवल पे जाने की, बट अभी कितने पे है, अभी 1300-1400 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये शेयर में मैं आपको इसीलिए लेके आया हूं देखिए, क्योंकि यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट चीजें मुझे देखने को मिल रही थी वीकली चार्ट पे। क्यों? क्योंकि जो करेक्शन चल रहा था जनवरी फरवरी के महीने से, बहुत ही खतरनाक करेक्शन देखने को मिला फरवरी के महीने में। और ये मान के चलिए कि अठारह सौ रुपए का शेयर आ गया आपका 960 980 के लेवल पे, देखिए इन लेवल्स को देखिए। लेकिन जो रिकवरी दिखाई वो काबिल तारीफ थी। जैसा कि मैं आपको कहता हूं कि कभी भी कोई शेयर अगर भागता है तो वो रुकेगा जरूर, चाहे वो कुछ हफ्ते रुके। ये देखिए तेजी आई, अब ये करेक्शन का लेग चल रहा है, लेकिन करेक्शन का लेग अब जो है वो टाइम होने वाला है, धीरे धीरे करेक्शन का कंप्लीशन का टाइम होने वाला है। आपको यकीन नहीं है तो बाइंग प्रेशर आप देख सकते हो इस कैंडल से किस तरीके से यहाँ पे प्राइस नीचे जरूर आया, लेकिन इस तरीके से खरीदारी की गई कि इतनी लंबी लोअर शेडो उसने आपको बना के दी। लोअर शेडो मीन्स यहाँ पे बड़ी पिन बार टाइप की चीज जो आपको दिख रही है, मतलब कि यहाँ पे बायर्स जो है इसको प्रेशर को अपसाइड पुश कर रहे हैं प्राइस को, तो काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। लेकिन अभी भी मैं ये कहूंगा कि 1440 का ये लेवल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये लेवल क्रॉस होना जरूरी है। और करेक्शन रिजॉल्व हो रहा है नहीं हो रहा वो कैसे देखते हैं, ये मैंने आपको पहले भी कई बार बताया, फिर से बताऊंगा। डेली चार्ट में अगर मैं देखूं, अभी डेली चार्ट में आप देख सकते हो कि किस तरीके से तेजी आई और ये करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी और करेक्शन आई है। और वो करेक्शन आपको धीरे धीरे दिख रहा होगा कि कंसोलिडेशन चल रहा है, एक बेस बनता हुआ दिख रहा है और इस बेस का बनना इंपॉर्टेंट है। और इस बेस के साथ साथ जरा देखिए कि कुछ वॉल्यूम्स में भी देखिए और साथ के साथ आवरली पे चलने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं क्या कुछ बन रहा है। आवरली पे देखोगे तो आपको लग रहा होगा हाँ भाई बेस तो बन रहा है और शेयर बेस पे बनने के बाद एक स्टेप और ऊपर जा रहा है। तो 1440 का जो लेवल मैंने आपको बताया था वो आप आवरली पे देखोगे तो 1430 ही आपको देखने को मिल रहा होगा। पॉजिटिविटी जरूर है, लेकिन यहाँ पे जो आपको बुलिश क्रॉस बनता हुआ दिखा आवरली पे, ये गुड साइन है। और फिलहाल कंसोलिडेशन दिख रहा है, नियर 2050 के रेंज में कंसोलिडेशन दिख रहा है। बट एक चीज का ध्यान रखें, ये आवरली पे आपको पॉजिटिविटी ही दिखनी चाहिए, ये आवरली पे बियरिश क्रॉस में कन्वर्ट नहीं होना चाहिए, ये आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। अगर ये बियरिश क्रॉस में कन्वर्ट हो जाता है, it means the correction is not resolve yet, it will take more time. ये सोचिए, समझिए यहाँ पे। और ये वो कैंडल थी, देखिए किस तरीके से सेलिंग हुई, लेकिन प्राइस को कहाँ ऊपर धकेला गया। ये मान के चलिए कि स्टॉक यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ पे हुआ है जो 1230 1240 के लेवल पे जरूर आई है, फिर देखिए ऊपर धकेला गया। लेकिन अभी काफी इंपॉर्टेंट लेवल इसका है, कंसोलिडेशन जो चल रही है इसका रिजॉल्व होना काफी जरूरी है।
वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आया होगा। देखिए किस तरीके से तेजी आई, उसके बाद पूरा का पूरा कंसोलिडेशन जोन चल रहा है, करेक्शन जोन चल रहा है, वो खत्म होना जरूरी है, जिसका 1440 की रेंज है। और जैसे ही वो खत्म होता है तो आपको मिलेगा एंट्री का पॉइंट, साथ के साथ स्टॉप लॉस आपके लिए तैयार है 1300 समथिंग की रेंज में, 1325 1340 की रेंज में। तो इस तरीके से चीज़ों को देखोगे और रिस्क को मैनेज करके चलते हैं तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पे एक सेफ साइड के इन्वेस्टमेंट आपके होते हैं, चाहे वो शॉर्ट टर्म की हो चाहे वो लॉन्ग टर्म की हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.